तो एचआरए क्या है हमारा बेसिकली house rent allowance है, जो एक एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय को देता है। तो ये भी एक अलाउंसेस का पार्ट है, लेकिन इसको स्पेशल अलाउंसेस के कैटेगरी में रखा गया है। इसका सेक्शन है हमारा थर्टीन सेक्शन इसका कहोगे तो सेक्शन थर्टीन के अंदर कवर्ड होता है ये। house rent allowances आपके सैलरी में सारा का सारा हिस्सा नहीं जोड़ा जाता, कुछ पार्ट को एग्जेम्प्ट करने के बाद जोड़ा जाता है। तो कितना पार्ट एग्जेम्प्ट होता है सर? एक्चुअल रिसीव एक देखा जाएगा, एक देखा जाएगा रेंट पेड माइनस में ten percent of salary. Rent paid का मतलब क्या है? जो एम्प्लॉई है, जो उसने घर किराए पे लिया है, उस घर के लिए जो रेंट पेड कर रहा है पूरे साल का वो यहाँ आएगा। Ten percent of salary, ten percent salary का निकालेंगे तो सैलरी का मतलब क्या है सर? सैलरी का मतलब आपको बेसिक वाला पार्ट तो लेना ही लेना है, साथ में डीए लोगे रिटायरमेंट बेनिफिट। अब डीए दो तरीके के होते हैं सर। डीए कौन से होते हैं? दो तरीके के। अगर मैं डीए की बात करूं तो डीए यानी डियरनेस अलाउंसेस दो तरीके का है। मान लो बेसिक सैलरी आपका है पचास हजार और मैंने कहा जो डीए है वो टेन परसेंट सैलरी का है, तो सर पचास हजार का टेन परसेंट निकालोगे तो कितना होगा? पांच हजार डीए हो जाएगा। लेकिन अगले साल हमारा बेसिक सैलरी जो है वो है मान लेते हैं फिर एक लाख हो जाता है। अब भी कितना रहेगा? टेन परसेंट ऑफ सैलरी का, तो अब डीए क्या रहेगा हमारा? यानी डीए हमारा बदलता जा रहा है परसेंटेज के टर्म्स में। कई बार गवर्नमेंट क्या करता है या एम्प्लॉयर क्या कहता है, सर बेसिक सैलरी है आपका पचास हजार और आपका डीए जो है ना वो पांच हजार है। अगर आपका बेसिक सैलरी हो जाता है एक लाख और जो डीए है वो अब भी रहेगा पांच हजार रुपए, तो इस वाले जो जैसे फिक्स है ना, यहाँ पे क्या देख रहे हो, सैलरी बढ़ने के साथ साथ हमारे डीए पे कोई फर्क, और यहाँ पे सैलरी बढ़ेगा तो डीए भी क्या होगा, और घटेगा तो डीए भी घट जाएगा, यानी डीए फ्लक्चुएट हो रहा है। तो ये वाला डीए क्या होता है हमारा, जो रिटायरमेंट बेनिफिट के लिए होता है, मतलब सैलरी चाहे कुछ भी हो डीए तो रिटायरमेंट तक इतना जाना ही जाना है। लेकिन ये वाला डीए क्या होता है हमारा कि रिटायरमेंट तक इसका फ्लक्चुएशन होता रहता है। तो हमें जो सैलरी में डीए जोड़ना है ना, वो जोड़ना है ये वाला रिटायरमेंट बेनिफिट वाला। सर हमें कैसे पता चलेगा कि ये फिक्स वाला पार्ट है या फ्लक्चुएशन वाला पार्ट है? सपोज करो अभी मैं निकालना बता देता हूं। मैंने कहा बेसिक, सभी बताएंगे आंसर, सभी साथ के साथ देना, ठीक है ना। बेसिक सैलरी चाहे लाइव में बच्चे हो चाहे ऑफलाइन हो, मान लेते हैं मैंने बोला पांच लाख है और मैंने डीए कहा ट्वेंटी परसेंट। सबसे पहले तो डीए बता दो कितना है, एक लाख हो गया। Fifty percent for मैंने बोला पचास परसेंट रिटायरमेंट बेनिफिट के लिए। तो सबसे पहले तो आप डीए नॉर्मल निकालोगे, तो नॉर्मल डीए कितना हो गया? एक लाख, यानी पांच लाख रुपए सैलरी और नॉर्मल डीए बन गया एक लाख। लेकिन मुझे इसमें एक लाख नहीं ऐड करना, कौन से वाला पार्ट ऐड करना है? तो सर डीए अगर आपका एक लाख है तो एक लाख रुपए का पचास परसेंट आपका रिटायरमेंट वाला है, मींस कितने ऐड करोगे आप? समझ में आई बात आपको? दूसरा कैसे हो सकता है, डीए दे दिया बीस हजार, उसमें से बोल दे छह हजार रिटायरमेंट का है, तो सिर्फ रिटायरमेंट वाले पार्ट को आप क्या करोगे, ऐड कर दोगे सैलरी में। तो यहां पे जो मैं बताने की कोशिश कर रहा हूं यहां पे, तो आप देखेंगे मैंने कहा डीए कौन से वाला, रिटायरमेंट। यहां पे फिक्स कमीशन, यहां पे कमीशन भी लिया जाएगा। सर कमीशन कौन सा होता है? कमीशन दो तरीके का होता है। एक कमीशन वो होता है जो सैलरी के साथ साथ बढ़ जाता है। एक कमीशन कौन सा होता है, देखिए आप सेल्स एजेंट हो, आपने पांच लाख रुपए का सेल किया और आपका मैंने कमीशन बोल रखा है सर आपको कमीशन मिलेगा दस परसेंट, तो पांच लाख के सेल पे कितना कमीशन? पचास हजार। अगर आपकी सेल्स हो जाए बढ़ के दस लाख तो कमीशन क्या होगा? कमीशन क्या होगा? तो ये कमीशन है परसेंटेज वाला, ये कमीशन क्या है? परसेंटेज, जो कि सेल्स के साथ चेंज हो रहा है नहीं हो रहा? हो रहा है। एक मैंने बोला जी आपका कमीशन एक लाख रुपए पर एनम है, आपका सेल्स है यहां पे पचास पांच लाख, तब भी एक लाख रहेगा आपका कमीशन। आपका सेल्स है बीस लाख, तब भी आपका क्या रहेगा? तो एक कमीशन ऐसा है जो कि फ्लक्चुएट हो रहा है और एक कमीशन ऐसा है कि जो कि क्या हो रहा है, फिक्स। तो यहां पे जो कमीशन लिया जाएगा ना, वो कौन सा कमीशन लिया जाएगा सर? यहां पे फिक्स वाला कमीशन माना जाएगा, परसेंटेज फिक्स नहीं, फिक्स वाला कमीशन सिर्फ, ठीक है। तो एक्चुअल रेंट, रेंट पे टेन परसेंट ऑफ सैलरी। अब इसके बाद बात करते हैं तीसरा कंडीशन चेक करोगे fifty percent of basic salary का, मतलब fifty percent of salary. Salary का मतलब अगेन यही रहेगा पूरे सेंटेंस में। मेट्रो सिटी के लिए पचास परसेंट, चार सिटी ऐसे हैं जहां मेट्रो बोला जाता है जो मैंने लिख दिया, मुंबई, दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई। यहां पे सैलरी का पचास परसेंट कंपेयर करोगे, बाकी अदर सिटी यूपी, हरियाणा, गाजियाबाद कहीं भी चले जाओ चालीस परसेंट करोगे। इसमें से जो कम होगा तीनों में से लोअर होगा वो उसका एग्जेम्पशन मिल जाएगा। इसमें से जो तीनों होगा उसका एग्जेम्पशन मिलेगा। सर किस केस में एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा? अगर आप अपने घर में रह रहा है employee, employee stay with own house, तो एग्जेम्पशन नहीं अवेलेबल है। और एम्प्लॉय अगर रेंट पेड कर रहा है अपने सैलरी का भी दस परसेंट या दस परसेंट से कम, तब भी उसको एग्जेम्पशन देने का कोई फायदा नहीं है। अभी भी कुछ बच्चों को दिक्कत है इसमें, तो एक मैं प्रैक्टिकल क्वेश्चन ले लूंगा ना तो सारा क्लियर हो जाएगा अभी आपको।
ये आपके सामने प्रैक्टिकल क्वेश्चन है, मैं एक एक करके पढ़ते जाऊंगा, आराम आराम से करेंगे। कहता है A is entitled basic salary पचास हजार पर मंथ। तो सर यहां पे हम क्वेश्चन कहता है ए जो है बेसिक सैलरी है सर कितने रुपए, पचास हजार पर मंथ, पूरे बारह महीने होंगे ना काम तो, तो पचास हजार और पूरे बारह महीने के हिसाब से उसको मिलेगा छः लाख। आगे कहता है डियरनेस अलाउंसेस दस हजार पर मंथ, तो सर डीए जो है वो है हमारा दस हजार महीने का, तो मतलब इनटू में एक लाख बीस हजार। आगे कहता है इसमें से forty percent form part of retirement benefit, यानी सर इस डीए में से फोर्टी परसेंट रिटायरमेंट बेनिफिट। अभी देखेंगे यहां पे तो पूरा डीए लेना, अभी सब समझ में आ जाएगा आपको। He also entire HRA of rupees twenty thousand rupees per month. Sir इसको एचआरए मिला, अलाउंसेस से टैक्सेबल तो होगा, इसको मिला है बीस हजार रुपये हर महीने का, तो इंटू में अगर बारह कर दें इसको एचआरए दो चालीस मिल चुका है। लेकिन गवर्नमेंट कहता है हम सारा नहीं जोड़ेंगे आप में, कुछ माइनस करके फिर जोड़ देंगे, कुछ माइनस क्या करेंगे वो देखेंगे। और ही एक्चुअली पे बीस हजार पर मंथ, और ये एक्चुअल में भी बीस हजार पेड कर रहा है। और रेंट कहाँ पे दे रहा है सर ये, यानी मेट्रो सिटी में दे रहा है, जो पचास परसेंट वाला कैटेगरी था। कंप्यूट टैक्सेबल एचआरए मैं पूरा ही निकाल दूंगा। सर एचआरए के लिए हमें तीन बातों का ख्याल रखना है। एक्चुअल रिसीव, जो कि क्वेश्चन में एक्चुअल रिसीव है क्या टू फोर्टी। दूसरी बात कहता है सर रेंट पेड, तो रेंट पेड क्या कर रहा था, रेंट एक्चुअल में पेड कर रहा है दो चालीस ही है, दो, दो लाख बीस हजार के हिसाब से देखा जाए तो दो लाख। कुछ बच्चों को दिक्कत हो सकता है, मैं लिख देता हूं रेंट पेड। क्वेश्चन में कहता है कि सर बीस हजार रुपये हैं महीने का, तो ये पूरे साल का दो लाख चालीस हजार। सर माइनस कर दिया जाएगा, माइनस किया जाएगा टेन परसेंट ऑफ सैलरी का। तो सबसे पहले तो यहां सैलरी निकाल लेते हैं।
सर सैलरी क्या होगा यहाँ पे? सैलरी बेसिक, तो बेसिक कितना है? छह लाख प्लस डीए लेंगे, लेकिन डीए कौन से वाला लेना है? सिर्फ रिटायरमेंट वाला हिस्सा। तो रिटायरमेंट वाला हिस्सा ये तो डीए सर पूरा है, ये वाला डीए तो पूरा है। क्वेश्चन कहता है इसमें से रिटायरमेंट वाला सिर्फ और सिर्फ चालीस प्रतिशत है, तो कितने आ जाएगा? अड़तालीस हजार। तो इसका सर सैलरी बन जाएगा छह लाख, इसका टेन परसेंट लेना है जो कि आ जाएगा हमारा sixty four eight hundred. Third condition है, माइनस करके क्या आ रहा है ये? दो चालीस में से माइनस करिए, ये कैलकुलेटर लेके आओ भाई। हाँ वन नाइनटी। तीसरा कंडीशन कहता है सर सैलरी का या तो आप चालीस परसेंट निकाल लो कंपैरिजन के लिए या पचास निकाल लो। पचास मेट्रो सिटी के लिए निकाल लेना और चालीस अदर के लिए। तो ये मेट्रो सिटी का है या नहीं है? दिल्ली में रह रहा है तो सर मेट्रो सिटी का है, तो इसका पचास परसेंट निकालेंगे सर। पचास परसेंट ऑफ किसका? सिक्स फोर्टी एट का, जो कि आ जाएगा तीन लाख। ये तीन चीजें रूल के हिसाब से देखा जाए तो क्या कहता है सर? रूल के हिसाब से देखा जाए तो मैंने बताया, मैंने सिखाया कि इन तीनों में से जो भी हमारा पार्ट होगा, तीनों में से जो भी सबसे कम होगा वो एग्जेम्प्ट कर देंगे। रूल यही कहता है तीनों में से जो सबसे कम होगा उसको क्या कर देंगे। अब मैंने तीनों आपके सामने रख लिया है, मुझे यहां से माइनस करना है लेस एग्जेम्प्ट। तो सर एग्जेम्प्ट कितना होगा? तीनों में से कम क्या है? वन नाइंटी टू, तो वन नाइंटी टू माइनस कर देंगे। बताइए क्या आ रहा है माइनस करके? Forty eight thousand forty eight. अब ये आ जाएगा इसका ग्रॉस टोटल सैलरी। हालांकि क्वेश्चन में बोला है सिर्फ एग्जेम्पशन कितना होगा वो बताइए। क्या आ गया ग्रॉस टोटल सैलरी? कितने आ गए ग्रॉस टोटल सैलरी बताइए? सात लाख अड़सठ हजार। इसके बाद कुछ होना होता है बिल्कुल माइनस स्टैंडर्ड डिडक्शन जो कि दे देंगे पचास हजार, और ये निकल के आ जाएगा टैक्सेबल सात लाख अठारह हजार। कुछ ऐसे करेंगे। एक क्वेश्चन मैं आपको दूं, एक क्वेश्चन ऐसा ही दूं करने को। पहले बताइए इसमें कोई डाउट?
बच्चे कह रहे हैं sir it is not 192, 175, 200। भाई किसने गलत बताया? वन कितना आ रहा है? वन। ये लो देखो सारा गलत करवा दिया। इधर ध्यान दीजिए, इधर ध्यान दीजिए, कोई बात नहीं। चलिए बताइए क्या आएगा माइनस करने के बाद, अब बताइए। मेरा कैलकुलेटर कहाँ है? अभी सारी आज की पूरी क्लास इसी में जाने वाली है, चिंता मत करिए आप। जब तक समझ में नहीं आएगा छुट्टी भी नहीं है आज की। Seven eighty four eight hundred. फिर से रिपीट करें, मैंने आपको क्या समझाया? जब आपको एचआरए मिलेगा तो सारा एचआरए नहीं ऐड ऑन करना, उसमें से कुछ बातें माइनस करनी होगी। लेकिन माइनस कितना करना होगा? तीन बातों में से जो सबसे कम अमाउंट निकल के आएगा कैलकुलेशन में वो माइनस करना पड़ेगा। पहली बातें क्या थी सर? एक्चुअल रिसीप्ट लिख लो। दूसरा, जितना रेंट पेड किया है उसमें से टेन परसेंट सैलरी को माइनस कर दो। तो रेंट पेड इसने कितना किया था? ये हमारा रेंट पेड, ये है रेंट पेड और ये है टेन परसेंट ऑफ सैलरी, उसको माइनस कर लीजिए। सर सैलरी निकालना जरूरी था, रेंट पेड मैंने नीचे लिख दिया। सैलरी कैसे निकाला ये रहा आपके सामने। सैलरी का दस परसेंट ये होता है, इसको माइनस करने के बाद ये आया। उसके बाद क्योंकि ये मेट्रो सिटी में था तो पचास परसेंट लिया हमने, ये आ गया। अब इन तीनों में से दिमाग लगाओ सबसे कम कौन सा है, वही माइनस करेंगे। तो सबसे कम कौन सा है हमारा? सेकंड वाला। तो सेकंड वाला मैंने यहाँ से माइनस कर दिया और सारा हमने निकाल लिया। एक और क्वेश्चन मैं आपको देता हूं, आप करके दिखाइएगा। हाँ नोट करिए ये वाला, ये एक बार नोट करिए, फिर मैं एक और क्वेश्चन दूंगा। आज का एजेंडा सिर्फ एचआरए का ही है।
एक क्वेश्चन लिख देता हूं ना, साइड में लिख देता हूं एक क्वेश्चन, आपने करके दिखाना है। जिन बच्चों ने नोट कर लिया होगा उनका टाइम बचेगा। क्वेश्चन क्या है? बेसिक सैलरी पचास हजार per month, DA forty percent of basic salary bracket में thirty percent for retirement benefit H R A, पच्चीस हजार रेंट पेड, रेंट पेड बीस हजार स्टे इन दिल्ली। क्वेश्चन आपके सामने है। चलिए क्वेश्चन आपके सामने। नो एग्जेम्पशन अभी बताएंगे। नो एग्जेम्पशन अगर वो अपने घर में रहता है परिवार के साथ तो कोई एग्जेम्पशन नहीं लगेगा। अगर मान लो मैं यहीं पे बता देता हूँ, अगर अपने फैमिली के साथ रहता ना तो टैक्सेबल हो जाता, पूरे के पूरे यहाँ आ जाता, ठीक है ना, दो चालीस अगर फैमिली के साथ रहता तो। दूसरा रेंट बहुत कम पेड कर रहा है, बहुत नॉमिनल, तब आपके सामने है हूबहू क्वेश्चन है, एक बार प्रैक्टिस करेंगे तो धीरे धीरे फिर मैं आगे जल्दी जल्दी थोड़ा बढ़ पाऊंगा। सभी बच्चे जवाब दें, इसका आंसर दें।
अब बच्चे का कहना है एक क्वेश्चन के सर डीए पर मंथ होगा। देखो पर मंथ सैलरी है, जितना सैलरी साल का उसका फोर्टी परसेंट आ जाएगा। इसमें पर मंथ की बात है तो पर मंथ मान सकते हो, ईयर की निकालोगे तो ईयर। कोमल ने जवाब भी दे दिया सर चार लाख चौवालीस हजार। कोमल ये एग्जेम्पशन अमाउंट आप बता रहे हैं, मुझे चाहिए एग्जेम्पशन कितना मिलेगा, यानी जैसे इस वाले में बताया ना था ना एक पिछहत्तर दो सौ, तो ऐसा आंसर देना कि सर इतना माइनस करेंगे एचआरए में से। कोमल ने बोला एक लाख छप्पन हजार, एक का बच्चे का आंसर आ गया कोमल का एक छप्पन। शुभम का है सर एक लाख बासठ हजार। दिया का है एक बहत्तर आठ सौ, टोनी का भी है एक बहत्तर आठ सौ। भाई ऑफलाइन वाले बच्चे फटाफट बताएँ। देखो हर एक बच्चा अपना लिखे, भले ही गलत लिखे कमेंट में, बट लिखे जरूर, इससे होगा क्या, एटलीस्ट पता चलेगा हमें, कोई किसी को देख तो रहा नहीं। गलत लिखिए कोई बात नहीं, आपको एटलीस्ट मैं करके तो दिखाऊँगा ही दिखाऊँगा, पता चलेगा कि सारे बच्चे हाँ एटलीस्ट एंगेज हैं। नूर का एक पैंसठ आठ सौ, केशव का एक बहत्तर आठ सौ, सिद-, सिद्धिक्षा का एक बहत्तर आठ सौ। सर मेरा गलत आ रहा है, कोई बात नहीं, जो आ रहा है लिखिए। रिया एक बहत्तर आठ सौ, पारखर एक बहत्तर आठ सौ, सुहानी एक बहत्तर, करण एक बहत्तर। भाई ऑनलाइन में तो बच्चों का धड़ल्ले से आंसर आ रहा है सोलह हजार आठ सौ। दीप का भी आंसर, विशाल, अभी किसका आंसर सही है आई एम नॉट श्योर, क्योंकि मैंने तो वैसे ही एग्जाम्पल बना दिया, अभी तो मैं भी सॉल्व करूंगा तो पता चलेगा। विशाल, अंशिका, ज़्यादातर बच्चे एक बहत्तर आठ सौ दे रहे हैं, अब मुझे भी नहीं पता ये आंसर क्या है। सक्षम का भी आ गया आंसर एक बहत्तर आठ सौ। अंशिका ने तो पूरा टैक्सेबल सैलरी बता दिया सर नौ लाख सत्रह हजार दो सौ। हाँ ऑफलाइन में भी एक का आया है, अभी मैं मुझे भी नहीं पता क्योंकि क्वेश्चन मैंने इंस्टेंट बनाया है ये तो। हाँ बहुत बच्चों का आया एक one seventy two eight hundred, अलग अलग हर बच्चों का, कुछ बच्चों का one sixty two hundred thousand भी है। सिर्फ एग्जेम्पशन की बात कर रहे थे, चलिए सॉल्व करके दिखाते हैं आपको, इतना टाइम नहीं। चलिए यहां बता रहा हूं मैं। नंबर वन लॉ कहता है, नंबर वन कहता है कि actual receive, actual receive sir actual receive जो है ना वो है हमारा पच्चीस हजार रुपये पर मंथ, तो पच्चीस हजार इंटू में बारह कितने हो जाते हैं सर, तीन लाख। अब कहता है रेंट पेड दिखाइए, दूसरा पॉइंट है रेंट पेड, तो रेंट पेड कर रहा है बीस हजार यानी दो चालीस, माइनस में टेन परसेंट सैलरी, तो सैलरी निकाल लीजिए सर, सैलरी बेसिक है इसका पचास यानी छः लाख प्लस फोर्टी परसेंट यानी फोर्टी परसेंट की बात करें तो दो चालीस का कितने परसेंट सर, दो चालीस का तीस परसेंट, तो छह लाख बहत्तर हजार, तो सर ये आ जाएगा सड़सठ हजार दो सौ। माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा? अच्छा अब 50% लेंगे क्योंकि भाई दिल्ली में रह रहा है, तो छः बहत्तर का 50% अगर हम लेते हैं तो मैंने कहा इन तीनों में से कौन सा सबसे कम है जो एग्जम्पशन मिलेगा। सभी बच्चों ने जवाब दिया तो है, काफी बच्चों ने जवाब जो दिया तो इसका सही जवाब है 1,72,800। किसी को कोई दिक्कत? कैसे लिया? ये क्या है, ये लिखा क्या है पहले ये बताओ। तो रेंट कितना पेड किया क्वेश्चन कहाँ लिखा है रेंट पेड 3 लाख? आगे बैठिए। <laughs> देखिए जिन जिन बच्चों का था मैंने पूरा सैलरी तो नहीं सिर्फ पूछा, जिन बच्चे का सही था वो भी वेरीफाई कर ले, जिनका गलत आ रहा था कुछ छः बहत्तर का थर्टी सिक्स, हाँ थर्टी सिक्स आएगा, थर्टी सिक्स, ठीक है। तो चेक कर लीजिए, देखिए जिसका सही है वो भी चेक करेंगे कि भैया कहीं हमने तुक्के से भी आ जाता है कई बार आंसर, और जिनका गलत है वो भी चेक कर लेंगे कहाँ एरर है। एक और क्वेश्चन करें, एक और क्वेश्चन दिया जाए, बस एग्जेम्पशन वैल्यू मैंने पूछा था, अभी जितने भी क्वेश्चन होंगे बस मुझे एग्जेम्पशन वैल्यू बताइएगा सिखाने के पर्पज से। एक और क्वेश्चन आपके सामने, बेसिक सैलरी साठ हजार पर मंथ, डीए आठ हजार per month, forty percent retirement benefit, rent paid पच्चीस हजार per month, H R A receive तीन लाख पचास हजार, ये स्टे इन नोएडा। सर ये है क्वेश्चन, ये बड़ा बेकार लग रहा है ये सर्कल, ये करते हैं, निकालिए एच आर ए कितना एग्जेम्प्ट होगा।
Retirement benefit, RB retirement benefit. सड़सठ दो सौ कैसे आया? आरती का कहना है पिछले क्वेश्चन में सड़सठ, अभी दिखा दूँगा आरती। सड़सठ दो सौ आया आपका, सैलरी आया था हमारा छह लाख बहत्तर हजार, उसका दस परसेंट। नहीं फिक्स दे दिया, कुछ नहीं लिखा हो तो फिक्स, इतना ही मिला है जी। हाँ जी बिल्कुल यही मिला है बस, एक महीना मानिए, पाँच महीना, साल, जो भी मानिए, जब कुछ नहीं लिखा हो तो फिक्स होता है। टोनी का आंसर आया बाईस इकतालीस साठ। सर बुक में क्वेश्चन बाईस छः सौ क्वेश्चन। टोनी बुक में एक क्वेश्चन कितने का बोल रहे हो? दो सौ चौबीस। टोनी अभी आप कॉल करना, जैसे क्लास एंड होगा फिर पूछ लेना मेरे से, ठीक है ना। बाईस इकतालीस साठ, two lakh twenty four thousand one sixty. सभी बच्चे लाइन से एक जैसा जवाब दे रहे हैं। अदिति का, दिया का, नमन का, दिशा का, प्राची का। Two twenty four one sixty. Offline में भी एक बच्चे का आया आंसर, कितना आया? टू ट्वेंटी फोर। सभी बच्चे टू ट्वेंटी फोर वन सिक्सटी जवाब दे रहे हैं। एक बच्चे का डाउट आया था इल्मा का कि सर समझ नहीं आ रहा, उसका जवाब नहीं आया, उसके जवाब का वेट कर रहा हूँ कि समझ आया नहीं आया। देखते हैं भाई ऑनलाइन है भी या ऑफलाइन हो गई। इल्मा बिल्कुल है।
शुभम का जवाब, इल्मा ने कहा सर आ गया, बिल्कुल सही। बच्चों ने तो टैक्सेबल सैलरी भी निकाल दिया है। भाई ऑफलाइन वाले बच्चों आपको स्पीड बढ़ाना पड़ेगा। देखो ऑनलाइन में फटाफट जवाब दे रहे हैं सब कुछ, और ऐसा नहीं कि किताब से देख के दे रहे हैं। भैया ये क्वेश्चन तो अभी अभी मैंने ऐसे ही बना दिया है, तो सब बच्चे जब जवाब दे रहे हैं तो इसका मतलब आप पीछे चल रहे हो। प्रैक्टिस की ज़्यादा ज़रूरत है ऑफलाइन वाले बच्चों को। एक बार चेक कर लेते हैं सभी का आंसर तो एक जैसा आया है। Sir point number one, point number one actual receive sir 350 आ गया। चलिए चेक कर लेना आप। Point number two rent paid, rent paid बोला पच्चीस हजार है तो पूरे साल का तीन लाख रुपए माइनस सैलरी का टेन परसेंट, तो सर सैलरी क्या होगा? बेसिक साठ हजार के हिसाब से देखा जाए सात लाख बीस हजार साल का माइनस आठ हजार पर मंथ, हाँ प्लस आठ आपका हजार पर मंथ, तो सेवेंटी टू थाउजेंड रुपीज का फोर्टी परसेंट क्या आया ये? नाइन्टी सिक्स आएगा। आठ हजार मैंने गलत कर दिया, हाँ नाइन्टी सिक्स आएगा, नाइन्टी सिक्स आएगा, नाइन्टी सिक्स का फोर्टी परसेंट अड़तीस हजार चार सौ, ठीक है ना सर? नहीं ये अड़तीस चार सौ क्यों, मैंने क्या निकाल दिया ये अड़तीस चार सौ तो माइनस करके आया। एक मिनट मैं कहाँ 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 जा रहा हूँ, और प्लस सात लाख बीस हजार, seven fifty eight, seven fifty eight four hundred, ये तो आया जवाब। दस percent seven five eight four zero minus कर देते हैं तीन लाख, दो चौबीस। और तीसरा बताइए कितने परसेंट लेंगे? फोर्टी परसेंट। नोएडा दिल्ली का पार्ट एनसीआर में आ जाता है, लेकिन यूपी का ही नंबर चलता है वहां पे, ध्यान रखना। तो यूपी यानी आपका यूपी मेट्रो सिटी का पार्ट नहीं है तो फोर्टी परसेंट। कुछ बच्चे देखो, कई बच्चे यहाँ पचास परसेंट ले लेंगे शायद नोएडा दिल्ली का मान के, क्योंकि आना जाना लगा रहता है, लेकिन उसका आंसर पता है क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। ध्यान रखिएगा इन चीजों का।
तो सर लोअर ये है, सभी बच्चों ने लगभग लगभग जवाब सही दिया था। बच्चों ने टैक्सेबल सैलरी भी निकाल के दिखा दिया है, तो टैक्सेबल सैलरी तो चलिए नहीं, मैंने ये बताया। आगे बढ़े। अब सर एचआरए में ना अगर मान लो वो दिल्ली से चले जाए मुंबई रहने के लिए तो प्लेस चेंज, दिल्ली से मुंबई, या फिर मान लेते हैं वो दिल्ली से यूपी चले जाए तो प्लेस चेंज हो गया, उसका सैलरी बढ़ जाए तो ये भी एक फैक्टर हो गया, उसका एचआरए में चेंजेस आ जाए ये भी एक फैक्टर है। तो सबसे पहले ये समझो कि एचआरए में कितने फैक्टर होते हैं। फैक्टर का मतलब क्या क्या हैपनिंग हो सकता है एचआरए में। कहां गया हमारा एचआरए? तो सर इस एचआरए की हम बात करें कितने फैक्टर हो सकते हैं, मैं यहां लिख देता हूं। नंबर वन सैलरी में चेंजेस, नंबर दो एचआरए में चेंजेस, नंबर तीन रेंट पेड में चेंजेस, नंबर चार प्लेस में चेंजेस, नंबर पांच डीए में चेंजेस। यानी एक भी कंपोनेंट चेंज होगा तो हम बोलेंगे फैक्टर चेंज हो गया, और जैसे ही कंपोनेंट चेंज होगा ना, हमें उस एचआरए को दो टुकड़े में, अगर पांच चेंजेस है ना तो सैलरी को पांच टुकड़े में बांट के करना पड़ेगा। हर किसी का एग्जेम्पशन अलग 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 निकालेंगे। तो मैं एक एक करके चेंज करके बताऊंगा। अभी हमने कितने सिंपल वाला किया है, अब आपके सामने एक क्वेश्चन मैं लेके आता हूं जिसके अंदर एक फैक्टर चेंज हो रहा है, कुछ ना कुछ क्या हो रहा है चेंज। ये जो क्वेश्चन मैंने करवाया था ना पहले, आपकी किताब का ही है। आप अपनी किताब में देखें, मैंने कहा था कि भाई मैं यहीं यहीं से क्वेश्चन लूंगा जाके आपको दिक्कत ना हो, तो ये आपके किताब का ही क्वेश्चन था। इससे पहले जो करा था हमने, कहना है बच्चे का सर 96 कैसे आया, 96 कहाँ लिखा है, 96 कैसे आया बच्चे पूछ रहे हैं। 96 8000, ये 96 पूछ रहे हो ना, 8000 को मैंने 12 से मल्टीप्लाई किया, ठीक है। हाँ जी, कौन से आला? तो इसमें टेबल मैंने बोला ही नहीं, सिर्फ एग्जेम्पशन निकालना था। अभी रुकिए, एक और आया नहीं अभी, आ तो गया था। हैंड रेज का भी जवाब लेंगे। फैक्टर वाला देखो, मैं कई बार थ्योरी पहले बताता हूँ ना तो बच्चों को बड़ा दिक्कत हो जाता है। जैसे पारस का भी फैक्टर क्या है सर, आपने क्या क्या बोल दिया पता ही नहीं चला। अदिति आपका जो डाउट एक बार चैट में डाल दो, नहीं तो जैसे मैं क्वेश्चन करा दूंगा उसके बाद मैं आपके सभी के वॉइस के डाउट ले लूँगा, ठीक है ना, अभी ले लूँगा मैं। ये देखिए यहाँ पे है वेयर इज रेंट चेंज हो गया। चलिए इसको भी सॉल्व करते हैं तो समझ में आएगा जो मैं बात कर रहा था ना, कैसे कैलकुलेशन होगा। करें स्टार्ट, ध्यान से देखिए, सिर्फ हम एग्जेम्पशन निकालेंगे। X is a employed Delhi finance manager R limited में। The particular salary of the previous year दे रखा है आपको, बेसिक सैलरी दे दिया इसने तीस हजार पर मंथ, डीए दे दिया है इसने आपको दस हजार, और कहता है फॉर्मिंग पार्ट ऑफ सैलरी, इसका मतलब सर सारा का सारा दस हजार रिटायरमेंट बेनिफिट का ही है, इसका मतलब ये होगा। पहले क्या था, डीए में से कुछ हिस्सा रिटायरमेंट बेनिफिट का, जरूरी नहीं है यहाँ पे सारा का सारा हिस्सा ही किसका है, रिटायरमेंट बेनिफिट का। कन्वेंस अलाउंसेस मिला है इसे पांच हजार रुपए, commission two percent on turnover, fix percentage दे रखा है sir, commission two percent on turnover कितने, पैंतालीस हजार, और टर्नओवर कितना था हमारा, ये सामने गिवन है पिछले साल का सेल्स का टर्नओवर। एचआरए दे रखा है सर पंद्रह हजार per month, actual rent paid by him दस हजार per month for an accommodation Noida till इकतीस बारह दो हजार चौदह, ईयर थोड़ा पुराना है, और एक एक दो हजार पंद्रह से रेंट इंक्रीज हो गया उसके मकान का, वो पंद्रह हजार जो दिया, कितने दे रहा था दस हजार, वो बीस हजार देने लग गया। तो अब मैं देखते जाइएगा कैसे होगा।
ये हमारा पूरा साल है, साल स्टार्ट हुआ है मेरा एक चार दो हजार चौदह और एंड हो जाएगा इकतीस तीन दो हजार पंद्रह। ध्यान दीजिएगा। अब उसका रेंट ना एक जनवरी, रेंट को ध्यान से देखिए, एक जनवरी से उसका रेंट क्या हो रहा है सर, बदल रहा है। मैं मान लेता हूं एक जनवरी यहां रहा, एक एक दो हजार उसका रेंट हो जाता है बीस, यानी यहां से यहां तक रेंट उसका था, मकान जहां भी रह रहा था, और यहां से यहां तक उसका रेंट हो गया। तो सर इतने एरिए का आप ध्यान दीजिएगा, इतने एरिए का सब कुछ अलग निकालेंगे, इतने एरिए का सब कुछ अलग निकालेंगे, फिर इसमें से लोअर वाला पार्ट उठा लेंगे, इसमें से लोअर वाला पार्ट उठा लेंगे, दोनों को ऐड कर देंगे, वो एग्जम्पशन मिलेगा। तो पहले तो मैं करके दिखा दूं, तब आपको समझ में आएगा मैं क्या बता रहा था। तो सबसे पहले रूल क्या कहता है सर? रूल कहता है point number one, actual receive. Sir ये कितने महीने होते हैं? नाइन मंथ। और ये कितने महीने होते हैं? तो एक्चुअल रिसीव, एक्चुअल रिसीव इसने बोला house rent allowances पंद्रह हजार, तो एक्चुअल रिसीव हम जो काउंट करेंगे ना, वो काउंट करेंगे सर नाइन मंथ का, जो क्या आ जाएगा हमारा एक लाख पैंतीस हजार। सर बारह महीने का क्यों नहीं लिया? क्योंकि मैं तीन महीने का अलग निकालूंगा। यहां पे भी ले लेता हूं, चलो एक्चुअल रिसीव पंद्रह हजार इंटू में थ्री। अब क्या करेंगे, point number two, rent paid. तो सर यहां पे रेंट पेड कर रहा था दस हजार इंटू में नाइन, तो ये आ जाएगा सर नब्बे हजार, ये आ जाएगा नब्बे हजार minus ten percent of salary. Sir salary की डेफिनेशन, बेसिक सैलरी जो कि बन रहा है, इसका बेसिक सैलरी कितने, तीस हजार, और ये भी तो नौ महीने का होगा, सब कुछ बदल जाएगा हमारा। प्लस डीए बोलता है सारा इसी का पार्ट है, तो दस हजार इंटू में नौ कितने हो गए, नो, नब्बे हजार। अब कमीशन का एक परसेंटेज फिक्स है, शायद मैं, मुझे यहाँ तक याद आ रहा है, शायद मैंने कमीशन में गलत इंटरप्रिटेशन कर दिया था पिछली बार। कमीशन जो परसेंटेज फिक्स होगा ना वो वाला आपने लेना है, एक फिक्स वाला है वो नहीं लेना। मैंने शायद गलत बता दिया था, मैं एक बार देख लेता हूँ क्या बताया था। कमीशन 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 इसमें नहीं, यहाँ पे कमीशन बताया मैंने, फिक्स परसेंटेज रखना है यहाँ, ठीक है ना। जो होता है टर्नओवर के ऊपर फिक्स परसेंटेज वो लिया जाएगा। चलिए मुझे भी याद नहीं आ रहा, मैं यहाँ करके दिखा देता हूँ आपको, करके दिखा देते हैं। अब आगे चलते हैं, माइनस करेंगे यहाँ पे। माइनस क्या करना है सर, सैलरी टेन परसेंट, तो अभी तो सैलरी निकला ही नहीं, प्लस कमीशन कितना था सर पैंतालीस हजार, और ये पैंतालीस हजार कितने महीने का है, पूरे बारह महीने का, डिवाइडेड बाय ट्वेल्व इंटू में नाइन। कुछ बच्चे यहाँ पे बहुत कंफ्यूज हो सकते हैं, इसलिए मैं यहाँ भी करके दिखा रहा हूँ सर। सैलरी का मतलब उसका सैलरी में क्या जुड़ेगा सर, बेसिक जुड़ेगा, क्या जुड़ेगा सर, डीए जुड़ेगा, और क्या जुड़ेगा, कमीशन जुड़ेगा। बेसिक नौ महीने का लेना है तो that's why thirty thousand multiply nine यानी आपका टू सेवेंटी। सर डीए भी नाइन मंथ का ही लेना पड़ेगा, टेन थाउजेंड इंटू में nine that is a ninety thousand. Sir commission पूरे साल का फोर्टी फाइव थाउजेंड है तो हमें तो नाइन मंथ का लेना है, तो डिवाइडेड बाय ट्वेल्व इंटू में नाइन, ये आ जाएगा thirty three seven fifty. Salary की बात करें plus ninety thousand plus two seventy, तो सैलरी आ गया three ninety three seven five zero, ये है सैलरी। इसका दस परसेंट यहां माइनस कर दो, थ्री नाइन, इसको सॉल्व अगर मैं कर दूं ना माइनस नाइन्टी थाउजेंड, तो ये आ जाएगा पचास छः सौ पच्चीस। सर ये रह कहाँ रहा है ये मैनेजर दिल्ली में, तो पचास परसेंट ले लें, तो कितना ले ले पचास परसेंट, तो तीसरा पॉइंट फिफ्टी परसेंट ऑफ, वहां सैलरी निकाला था three nine three one nine six तो सर यहाँ पे इस वाले कैटेगरी में एग्जेम्पशन लोअर तो ये है, हाईलाइट कर दिया, ठीक है। तीनों में से जो सबसे कम होगा वही माइनस होगा। अब अगले पॉइंट पे आ जाते हैं सर, इधर वाले के लिए। इधर वाले के लिए क्या होगा, रेंट पेड, तो रेंट पेड सर बदल जाएगा बीस, है ना, बदल गया ना बीस, क्योंकि बीस हजार हो गया था। माइनस में सैलरी, सर इसके लिए सैलरी क्या होगा, तीन महीने का, फिर से अगेन बेसिक सैलरी तो तीस हजार रुपए इंटू में थ्री, नब्बे हजार। नंबर दो डीए दस हजार इंटू में तीन, तीस हजार। नंबर थ्री आपका कमीशन सर फोर्टी फाइव थाउजेंड पूरे साल का था, डिवाइडेड बाय ट्वेल्व इंटू में थ्री, ग्यारह दो सौ पचास, ग्यारह दो सौ पचास टोटल कर देते हैं one thirty one two five zero. Sir इसका टेन परसेंट होगा तेरह बारह पाँच, माइनस कर देते हैं साठ हजार। सर ये आ गया छियालीस हजार आठ सौ पिछहत्तर। तीसरा पॉइंट कहता है फिफ्टी परसेंट ऑफ, क्योंकि कहाँ रह रहा है, नहीं नोएडा चला गया क्या ये, एक मिनट भैया, ये कंपनी दिल्ली का जरूर है, ध्यान दो, एक्स एम्प्लॉयड एट दिल्ली, दिल्ली में काम कर रहा है लेकिन रह नोएडा में रहा है, तो यहाँ फोर्टी आएगा, वन फिफ्टी सेवन। फर्क तो नहीं पड़ता लेकिन फिर भी लिखना तो है। चलिए अब लेंगे फिर फोर्टी परसेंट किसका, इधर ध्यान दीजिए, हाँ जी सर यहाँ पे एग्जेम्पशन क्या मिलेगा, फैक्टर का मतलब समझिए कि हमारे जो भी चीजें यूज हो रहे हैं ना, ये तीन बातें, तीनों बातें में से कुछ भी चेंज हो जाए तो जहाँ पे चेंजेस है उसको तोड़ देंगे। तो जहाँ चेंजेस है उसका अपना अलग निकाला जाएगा, दूसरे का अलग निकाला जाएगा। यहाँ पे एग्जेम्पशन मिलेगा। अगर मैं एग्जेम्पशन की बात करूँ सर तो एग्जेम्पशन मिलेगा यहाँ पे पचास हजार छह सौ पच्चीस प्लस पैंतालीस हजार, आपके पास बुक में आंसर भी होगा, छियानवे छह सौ पच्चीस का, छियानवे हजार छह सौ पच्चीस का क्या मिलेगा यहाँ? एग्जेम्पशन मिल जाएगा छियानवे हजार छह सौ पच्चीस का। तो मैं एग्जेम्पशन ही पूछ रहा था, कुछ बच्चे बता भी रहे हैं सर टैक्सेबल एचआरए आएगा चौरासी तीन सौ पिछहत्तर। देख लेते हैं, बच्चे बता रहे हैं चौरासी तीन सौ पिछहत्तर, बिल्कुल सही बता रहे हैं, मुझे तो लग रहा है। पंद्रह दो सौ पच्चीस। नहीं जी, एक उनतीस तीन सौ पिछहत्तर टैक्सेबल होगा। ठीक है, हाँ ये गलत है। पचास छः सौ पच्चीस देख लेते हैं एक बार। पिचान, अच्छा मैंने छियानवे लिख दिया, मैं वहाँ पिचानवे ही लिख रहा हूँ, ठीक है। पिचानवे छः सौ पच्चीस, वो लिखने में मैंने छियानवे लिख दिया था छः सौ पच्चीस के चक्कर में। बताइए इसमें कोई दिक्कत सर? एग्जाम एक मिनट बस, इसके अंदर ये मत समझिए कि एचआरए का खेल खत्म, अभी एक फैक्टर चेंज हुआ है, फिर दो भी होगा, फिर तीन भी होगा। एक चैलेंज वाला क्वेश्चन आपको देता हूँ मैं अभी, मतलब होमवर्क में देंगे, रुक जाइए।
रुक जाइए रुक जाइए, कहाँ जाना है? एक मिनट। हाँ रुक जाओ रुक जाओ दो मिनट, एक मिनट सिंक होने दीजिए बस। हाँ जी, एक बार क्वेश्चन देने दो बस मुझे पहले। जी आ गया। आपके सामने एक क्वेश्चन है, बड़ा ही इंटरेस्टिंग, चैलेंजिंग। इसका सॉल्यूशन किताब में नहीं गिवन, लेकिन साइड में दे रखा है और इस आंसर पे आपको बिल्कुल डाउट नहीं करना है। आप चार पांच बार करो, लग रहा है कि मेरा गलत, मेरा सही आ रहा है, कहीं ये आंसर तो गलत नहीं, आंसर हंड्रेड एंड टेन परसेंट ठीक है। जब मैं करूँगा तो यही आंसर आएगा। इसके अंदर तीन से चार फैक्टर चेंज है, तो बड़े ध्यान से, भले एक घंटा लग जाए क्वेश्चन को करने में, वन आवर लग जाए, लेकिन अगर ध्यान से करोगे तो आंसर डेफिनेटली आएगा। जल्दबाजी में करोगे नेवर, कभी आंसर नहीं आएगा आपका। तो आपके फ्रेंड्स जिससे भी पूछना है पूछ के, कैलकुलेटर पे निकाल के कैसे करिएगा, मैंने दे दिया क्वेश्चन। इसका पीडीएफ भी आपको सेंड कर दिया जाएगा। नहीं आई तो भाई नंबर अपडेट नहीं होंगे इसलिए नहीं आ रहे होंगे आपके पास, वैसे रेगुलर आ रही थी आपके पास। एक मिनट रुकिए, लाइव क्लास में क्या चल रहा है अभी लेते हैं। कल की क्लास अभी मैं मॉर्निंग तक बता दूंगा आपको, टेंशन नहीं लीजिए। अभी मैं ऑफलाइन वाले बच्चों का एक बार छुट्टी कर दूं, बस दो मिनट दीजिए।